So all right guys, welcome back everyone. And यहाँ पे जो हमारा चैप्टर है a homage to our brave, brave soldiers, तो उसकी वर्किंग विद द टेक्स्ट, जो वर्किंग विद द लैंग्वेज जो हमारा पोर्शन है uh, उसको सॉल्व करने हम यहाँ पे एक बार फिर से जुड़ चुके हैं। एंड यहाँ पे ये हमारी स्क्रीन पे इस वक्त ये वाली जो है एक्सरसाइज है का पोर्शन है। Find the odd one out from the words given in the box. Box के अंदर जो वर्ड्स दिए हुए हैं इनमें से ऑड वन जो है आपको आउट करने हैं, बाहर लिखने हैं ऑड वन, ठीक है ना। तो कौन कौन सा है? वेलियंट, हाँ ठीक है ना, वेलियंट, ठीक है। आ, फिर क्या है? मार्टियर, ठीक, आ, आ, फिर कौन सा है आपका? ब्रेव, ब्रेव कौन सा होता है? बहादुर। फिर कौन सा है? हीरोइक, हीरोइक भी होता है बहादुर। देन कुरेजियस, कुरेजियस आपका कौन सा होता है? ठीक है, पहले आपका कौन कौन सा है? वेलियंट, वेलियंट का मतलब होता है बहादुर, ब्रेव का मतलब बहादुर, हीरो का मतलब जो हीरो होगा, हीरो तो बहादुर ही होता है, कुरेजियस का मतलब होता है हिम्मत वाला। ये आपस में मिलते हैं। मार्टर का मतलब है शहीद, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा अलग वर्ड है? मार्टर। तो पहले वाले का हम क्या लिखेंगे? पहले वाले में से हम कौन सा आउट करेंगे बाहर? यहाँ पे जो है find the odd one out from the words, तो इसको या, या तो हम इस तरह से गोल कर सकते हैं, या जब इसका हम आंसर लिखेंगे नीचे तो पहले वाले का क्या लिखेंगे? M A R T Y R. तो पहली लाइन में से हमें मास्टर निकला निकला, ठीक है ना। अब दूसरी लाइन में हम देखते हैं, ठीक है। चलिए दूसरी जो हमारी लाइन है एंड इसके अंदर क्या है? मेमोरियल। मेमोरियल जिस तरह नेशनल वार मेमोरियल है उसको मॉन्यूमेंट भी हम कहते हैं, तो मेमोरियल मॉन्यूमेंट तो सेम बात होगी, ठीक है। देन उसके बाद स्टेच्यू, जब नेशनल वार मेमोरियल होगा उसके अंदर जो है किसी चीज़ का अगर स्टेच्यू लगा होगा तो वो तो एक ही बात होगी, ठीक है ना। सेनोटैप, सेनोटैप बेसिकली जो होता है ये भी हमारे स्टेच्यूज के साथ ही जो है इसके साथ मैच करता है। विक्ट्री जो है हमारी जीत है, तो ये इसके साथ मैच नहीं कर रहा, तो यहाँ पे हम कौन सा बाहर निकालेंगे? विक्ट्री। तो दूसरे का क्या आंसर होगा हमारा? दूसरी लाइन का विक्ट्री, ठीक है। चलिए तीसरी लाइन को देखते हैं, ग्रैटिट्यूड, ठीक है। फिर कौन सा ग्रैटिट्यूड आ, का मतलब होता है किसी चीज़ का दिल से शुक्रिया अदा करना। थैंकफुलनेस का मतलब होता है शुक्रिया अदा करना। अप्रिसिएशन का मतलब होता है किसी ने अच्छा काम किया उसको अप्रिशिएट करना, ठीक है ना। ग्रेटफुलनेस होता है किसी की मतलब कि किसी ने अगर तुम्हारे साथ शफकत की तो तुम उसके थैंकफुल रहो। रिस्पेक्ट का मतलब होता है इज्जत। तो इनमें से कौन सा थोड़ा डिफरेंट है? रिस्पेक्ट थोड़ा डिफरेंट है, तो इसमें से हम कौन सा आउट करेंगे? पिक ऑड वन आउट, तो इसको हम लिखेंगे रिस्पेक्ट, ठीक है। देन उसके बाद जो है आ, कौन सा है हमारा? यूनिक। यूनिक होता है एक, मतलब जो बिल्कुल अलग हो। सिंपल होता है सादा। मैचेस मैचलेस होता है मतलब जो किसी किसी और से ना मैच करता हो। एक्सक्लूसिव का मतलब होता है बिल्कुल अलग किस्म का। वन ऑफ मतलब कि बिल्कुल सेपरेट। तो इनमें से कौन ही मैच कर रहा? ये वाला सिंपल नहीं मैच कर रहा, बाकी सब का लगभग सेम ही मतलब निकल रहा है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे हम? सिंपल। सिंपल को किया हमने आर वन आउट। तो मार्टर, विक्ट्री, रिस्पेक्ट, सिंपल, ये चार हमने किए आर वन आउट। तो आंसर हमारा क्या होगा? मार्टर, विक्ट्री, रिस्पेक्ट सिंबल, ठीक है। या इस तरह से भी आप दिखा सकते हो, आपको सिर्फ समझ आना चाहिए कि इसमें करना क्या है। चलिए देन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू को एक बार रीड करते हैं एंड देखते हैं। Fill in the blanks with appropriate form of word given in the brackets, ठीक है ना। आ, हमें जो है यहाँ पे जो वर्ड जो ब्रैकेट के अंदर दे हैं इनकी अप्रोप्रिएट फॉर्म यहाँ पे फिल करनी है। The Paramvir Chakra signifies the wheel of ultimate brave, ठीक है ना। जो परमवीर चक्र है ये हमें बताता है wheels of ultimate ultimate brave, ठीक है ना। आ, जो परमवीर चक्र है ये हमें जो है आ, जो दिखाता है कि परमवीर चक्र गैलेंट्री अवार्ड है, हाईएस्ट अवार्ड है हमारा, ठीक है ना। And the award is granted for most conspicuous bravery, और जो सबसे ज़्यादा बहादुरी होगी ना उसके लिए जो है ये वाला अवार्ड दिया जाता है। In presence of the enemy, ठीक है ना, दुश्मन के सामने ये वाला जो है अवार्ड दिया जाता है सबसे जो ज़्यादा बहादुरी करेगा। The medal dash, the medal was dash dash, तो मेडल वाज इंस्टीट्यूट है आगे, तो क्या आना चाहिए पहली डैश के अंदर? The medal was basically institute है, तो हम इसको लिखेंगे instituted, I N S T I T U T E D, T E D, T तक था, ई हमने ई डी लगाया, इंस्टीट्यूटेड बनाया। जो मेडल है इसको इंस्टीट्यूट किया, किया गया था एज ए गैलेंट्री मेडल, ठीक है ना, instituted as a gallantry medal with with retrospective effect from 15 अगस्त 1947 बाय डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो गैलेंट्री जो है इसको इंस्टीट्यूट किया गया था एज गैलेंट्री मेडल, ठीक है ना। कब इंस्टीट्यूट किया था? 15 अगस्त उन्नीस सौ, इसको इंस्टीट्यूट किया था किसने? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इंस्टीट्यूट किया था और इसको रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट भी है, मतलब कि अगर 15 अगस्त से पहले भी अगर किसी ने बहादुरी दिखाई है किसी सिपाही ने तो उसको भी ये मिलेगा। The then president of India, उस वक्त जो है जब ये बनाया गया था ये वाला मेडल, ठीक है ना, परमवीर चक्र, तो उस वक्त प्रेसिडेंट कौन था? Rajendra Prasad. The medal was dash dash by Mrs Savitri Kalonker, ठीक है ना। जो मेडल है डिज़ाइन किसने किया है? आ, आ, सावित्री कनोलकर। अगर हम लिखेंगे द मेडल वाज डिज़ाइन तो इसको हम लिखेंगे डिज़ाइंड, क्योंकि बात पहले की हो चुकी है, तो S I G N E D designed, D E S I G N E D designed by Mrs Savitri Kalonker, ठीक है ना। मिसेस सावित्री कलोन कलोनकर ने जो है ये डिज़ाइन किया है। दी डिज़ाइनर, उसके बाद क्या है, ड्रा इंस्पायरेशन फ्रॉम सेज दादीची, एक्चुअल में यहाँ पे सेकंड फॉर्म आएगी ड्रीव, ड्रा ड्रीव जो है सेकंड फॉर्म जो होगी वर्ब की, कि क्योंकि पहले बात हो चुकी है। डिज़ाइनर ने जो है ये इंस्पायरेशन कहाँ ली थी? सेज दादीजी से जो है एक वैदिक जो ऋषि है, ऋषि है उससे इसको इंस्पायरेशन मिली थी। Who dash dash make the ultimate sacrifice, ठीक है ना। अब मेक को हमें यूज़ करना है, who dash dash made, M A D E, make की हम जो है पास्ट फॉर्म लिखेंगे तो होगा made ultimate sacrifice by giving up his body so that the gods.
ताकि जो भगवान हैं गॉड कुड मेक, केन है तो केन की जो है पास्ट फॉर्म लिखेंगे, could make a deadly weapon, ठीक है ना, जिसको क्या कहा जाता था, called Vajra or thunderbolt from his spine, ताकि जो है वो अपने स्पाइन से थंडरबोल्ट या वाजरा जो है वेपन जो है बना पाए। ठीक, the next thing we have, the medal is cast in bronze. Medal जो है इसको ब्रॉन्ज के अंदर जो है आ, बनाया जाता है, ठीक है ना, कास्ट किया जाता है। In the centre on a raised circle, ठीक है ना, एक रेज्ड सर्कल होती है इसके सेंटर में, ठीक है, इज़ द स्टेट एम्बलम, ठीक है, जिसको आगे क्या आ गया सराउंड, सराउंड को क्या आ गया surrounded, S O S U double R O U N D E D, surrounded by four replicas of India's Vajra are, ठीक है ना। फिर आगे क्या है फ्लैंक, तो क्या लिखेंगे इसकी पास्ट फॉर्म क्या होगी, flank, F L A N K E D. तो आपने देखा कि मोस्टली हमने जो है ई डी हमने जो है इन डैशेस के अंदर इन वर्ड के आगे लगाया, लेकिन कुछ जो ऐसे वर्ड्स थे जिनकी सेकंड फॉर्म जो है ई डी से नहीं मिलती तो हमने उसकी जगह पे कुछ और लगाया है। बाकी जो जनरली जो है डिज़ाइन वाले को डिज़ाइन लिखा, ड्रीव वाले को सिर्फ जो है हमने ई डी नहीं लगाया, मेक को हमने थोड़ा चेंज किया है, ठीक है ना, बाकी कॉल्ड को हमने ई डी लगाया, केन वाले को हमने कुड लगाया, बाकी इंस्टीट्यूटेड को, बाकी मेजरली हमने जो है पास्ट जो बनाए उसको ईडी ला के बनाए, लगा के बनाए, ठीक है। देन उसके बाद बात करते हैं, हमारा है क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है, match the following words with their meanings. In words को हमें मैच करना है जो अपनी सही मीनिंग्स के साथ। टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी क्या होता है? टेरिटोरियल इंटीग्रिटी होता है बेसिकली एक नेशन की बॉर्डर, ठीक है ना, आ, को सेफ गार्ड करना। फॉर एग्जांपल ये हमारा नेशन है तो यहाँ पे हमारी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी होगी कि हमारी जो बॉर्डर्स के इनको बचा के रखना, ऐसा ना हो कि जहाँ से कोई छीन के ले जाए, ठीक है ना, जहाँ से फिर कोई छीन ले के ले जाए। तो इसके साथ कौन सा आएगा? इसके साथ आएगा लास्ट वन, ठीक है। तो हम इसको कैसे ड्रा करेंगे, ऐसे ले गया मैं इसको एंड इसको मैंने लास्ट वन के साथ जो है एक्स के साथ अटैच किया, ठीक है। देन उसके बाद हमारा है आइकॉनिक। आइकॉनिक का मतलब होता है आ, मतलब जिस तरह आ, आ, बड़े जो होते हैं, ठीक है ना, मतलब जो बिल्कुल अलग सा हो, ठीक है ना, आ, बिल्कुल मतलब अमेजिंग जो हो, आ, ठीक है ना, कोई अमेजिंग जिस तरह से होता है, जिस तरह ताज मालिक एक आइकॉनिक क्या है हमारे पास मॉन्यूमेंट है, तो हम आइकॉनिक को फिर किससे मैच करवाएंगे, सेलिब्रेटेड से, तो इसके साथ आएगा आई पहले वाला, ठीक है। देन उसके बाद है एनविजन्ड। एनविजन्ड क्या होता है कि किसी चीज़ को सोचना, किसी चीज़ को विजुअलाइज करना, तो इसके साथ आएगा वी आई, I V, ठीक है, तो एनविजन्ड के साथ विजुअलाइज्ड, ठीक है। देन उसके बाद है इच्ड। इच्ड का मतलब होता है जिस तरह पत्थर के अंदर जो है अंदर से खोद के छोटा छोटा जो है करके लिखते हैं, इनग्रेव करके लिखते हैं, इनग्रेव्ड, ठीक है ना, तो इसको एनग्रेव्ड के साथ मैच करवाएंगे हम। देन है उसके बाद पोस्ट थॉमसली। पोस्ट थॉमसली मैंने कहा था कि आ, मरने के बाद जो चीज़ मिलती है उसको पोस्ट थॉमसली कहते हैं, ठीक है ना, तो डेथ के बाद, आफ्टर डेथ आएगा तो इसके बाद, ठीक है। ऑस्ट्रक, ऑस्ट्रक का मतलब हमने देखा था कि हैरान हो जाना, बिल्कुल तरह से अमेजिंग, ठीक है ना, अमेज हो जाना, तो अमेज्ड इसके साथ आएगा, ठीक है। देन ओब्लिस्क, ओब्लिस्क बेसिकली हमने देखी थी अमर जवान ज्योति, ठीक है ना, जिसके अंदर बेसिकली एक स्टोन पिलर है, टेपरिंग स्टोन पिलर, जिसके अंदर जो है आग जलती है, तो कहाँ पे आएगा, टेपरिंग स्टोन पिलर ये वाला है, तो इसके साथ इसको मिलाना चाहिए, ठीक है। देन उसके बाद है हमारा मेजेस्टिक। तो मेजेस्टिक जो है इसका मतलब होता है बहुत बड़ा, ग्रैंड। कहाँ पे है ग्रैंड, तो ग्रैंड हमारा है ये थर्ड वाला, तो इसके साथ मैच होगा। देन उसके बाद है इंटरमाइनेबल फ्लेम। इंटरमाइनेबल फ्लेम का क्या मतलब होता है, वो आग का शोला जो कभी ना बुझे, नेवर डाइंग फ्लेम, तो वो आग का शोला जो कभी नहीं बुझता, ठीक है ना। वेलियंट, वेलियंट का क्या मतलब होता है, वेलियंट का मतलब होता है बहुत बहादुर, तो बहुत बहादुर कहाँ पे है, जहाँ पे वेरी ब्रेव, वेरी ब्रेव कौन सा है, ये वाला, वो ninth part, very brave I X match होगा लास्ट वाले के साथ। तो इस तरह से हमने जो है इसको मैच करवा दिया। एंड नीचे आते हैं हम, देन देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर को, ठीक है। Complete the story of an unknown soldier, replace the words from the box with the underlined words given in the below, ठीक है ना। Complete the story from, uh, from, uh, story of an unknown soldier, एक अननोन सोल्जर की स्टोरी है, हमें इसको कंप्लीट करना है, ठीक है ना। देन uh, हमें क्या बोल रहा है, replace the words from the box with the underlined words given in the text below, ठीक है ना। यहाँ पे ये जो अंडरलाइन वर्ड है इसके बदले हमें जो है कौन से वर्ड लिखने हैं, ये ऊपर वाले वर्ड लिखने हैं, ठीक है ना। इनके बदले ये जो बॉक्स के अंदर वर्ड्स हैं ये वाले लिखने हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं हम। ओके, सो किस चीज बात के लिए हम जो है वेट कर रहे हैं, जस्ट uh, देखते हैं कौन सा हमें आएगा, ठीक है। He was posted at the Indian border to safeguard our national boundary, ठीक है ना। uh, उसको पोस्ट किया गया था हमारी इंडियन नेशनल बॉर्डर पे ताकि हमारी जो नेशनल बाउंड्री है उसको उसको और बचा सके। तो ये हम इसको रखेंगे कि ये पहली डैश है। अब नेशनल बाउंड्री के बदले हम जो है इसको लिख सकते हैं national integrity, to safeguard our national integrity. तो पहला जो है इसके बदले हम ये वाला लिखेंगे, ठीक है ना। इसको यहाँ से हटाएंगे एंड इसके बदले लिखेंगे ये वाला, ठीक है। तो दोनों का सेम मतलब है इसलिए। उसके बाद कौन सा है हमारा, He had been dash dash motivated. तो मोटिवेटेड जो हमारी दूसरी डैश है, ये कौन सी डैश है, मोटिवेटेड। मोटिवेटेड को हम हटाएंगे, इसकी जगह पे लिखेंगे इंस्पायर्ड। इंस्पायर्ड का भी सेम जो है मतलब है, वो जो मोटिवेटेड था हंड्रेड्स ऑफ stories जो उसने देखी थी, hundreds of stories soldiers who had died in action, ठीक है ना, वो इस बात से इंस्पायर था या मोटिवेटेड था, आ, जो उसने stories hundreds of stories देखी थी उन जवानों की, आ, जो जवान जो है लड़ाई के वक्त जो है जिनकी डेथ होगी। तो ये इस डैश को हम बनाएंगे, ये हमारी तीसरी डैश है, ठीक है ना। तो इसके बदले आप कौन सा लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है, stories of the soldiers. तो ऊपर हम देखेंगे कौन कौन सा इसमें मैच कर रहा है। तो इसके बदले हम लिखेंगे ये वाला फॉलन soldiers, ठीक है ना, फॉलन soldiers, कि वो soldiers जो लड़ते लड़ते जो है शहीद हो गए, तो उनके वजह से ये मोटिवेट हुआ था। And were celebrated after his death, तो आफ्टर his death के बदले कौन सा आता है, पोस्टथॉमसली। तो यहाँ पे आना चाहिए कौन सा, ये वाला पोस्टथॉमसली यहाँ पे लिखेंगे हम, ठीक है। Then for bravery, ठीक है, bravery के बदले जो है, bravery अगर हम इसको पांच डैश एज्यूम कर लेते हैं तो bravery जो है इसके बदले हम एग्जाम्पलरी कोरेज, ये वाला जो है five example for exemplary courage हम लिख सकते हैं, ठीक है ना, पोस्टथॉमसली फॉर एग्जाम्पलरी कोरेज, इस तरह से पूरा हम करेंगे। Then उसके बाद है one night as the war intensified, एक शाम जब जो है जंग बढ़ जाती है, he was asked to take his platoon to the place of action, उसको बताया जाता है कि वो अपनी प्लाटून को जो है एक्शन की जगह पे लेकर जाए जहाँ पे जो है कार्रवाई करनी है। He displayed he displayed outstanding bravery, उसने जो है एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो है bravery जो है वहाँ पे दिखाई। आउटस्टैंडिंग ही डिस्प्लेस्ड मतलब क्या इसको हम लिख सकते हैं, अगेन आउटस्टैंडिंग अगर इसने bravery दिखाई है तो हम इसको मेंशन कर सकते हैं कि इसने क्या किया है। चलिए ये ऊपर जो bravery है, bravery के बदले जो है ये हमारी फाइव डैश, इसको हम जो है वेलर भरेंगे, वेलर का भी सेम मतलब होता है, ठीक है ना। एंड यहाँ पे इसको हम छठी डैश के अंदर भरेंगे, एग्जाम्पलरी कोरेज हम भरेंगे जहाँ पे छठी इस जगह पे, इस जगह आउटस्टैंडिंग bravery के बदले हम क्या लिखें, exemplary courage. And led from the front, और जो है ये फ्रंट से अपनी टीम को लीड करता है। All the fellow soldiers were amazed, सभी जो इसके साथी soldiers थे वो काफ़ी हैरान थे, ठीक है ना। At his at his courage, उसकी बहादुरी पे जो है सभी इसके soldiers जो थे वो हैरान थे। तो ये सेवन्थ है, अमेज्ड के बदले हम लिखेंगे ऑस्ट्रक, Seventh, awestruck at his courage, उसकी बहादुरी पे सभी हैरान थे। Specially as he made the supreme sacrifice without any hesitation, specially जब उसने जो है उसने कुर्बानी दे दी अपनी जान की बिना हिचकिचाए। He too was awarded after he death, after he died, ठीक है ना। He too was awarded after he died, तो आफ्टर ही डाइड का मतलब क्या है, पोस्टथॉमसली, ठीक है ना। तो इसको हम लिखेंगे अगेन पोस्टथॉमसली ये है, तो आठ में भी यही भरेंगे हम पोस्टथॉमसली, ठीक है, आठ में भी यही भरेंगे। In the war his action affected everyone very deeply, उसका जो एक्शन है वो सबको जो है उसके सबके दिल छू गया था। तो इसमें कौन सा भरेंगे, नाइन वाला, टचड एवरी वंस हार्ट, अफेक्टेड को अफेक्टेड को यहाँ से हटा देंगे, ठीक है ना, इसके बदले लिखेंगे ये, तो जहाँ पे ये हमने मार्क किया है इसके बदले हम दूसरा लिखेंगे, ओके। इसके साथ ही हमारा ये वाला पोर्शन हो जाता है कंप्लीट। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।